Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। विकलांगों के लिए एक और गुड न्यूज़ लेकर के हाजिर हो चुके हैं, क्योंकि विकलांगों को इस योजना के अंतर्गत 2 लाख रुपए तक की आर्थिक मदद राज्य सरकार के द्वारा दी जा रही है। और यह जो 2 लाख रुपए की मदद विकलांगों को दी जा रही है, किस बेस पर दी जा रही है, किस हिसाब से दी जा रही है और किस राज्य सरकार की तरफ से यह आर्थिक मदद दी जा रही है, सब कुछ आपको इस वीडियो के माध्यम से हम बताने वाले हैं। तो अगर आप भी एक viklang व्यक्ति हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और बताते हैं कि 2 लाख रुपए की आर्थिक मदद आपको कैसे दी जा रही है। देखिए, जैसा कि मीडिया रिपोर्ट से जानकारी मिली है, सामाजिक न्याय एवं निःसशक्त जन कल्याण विभाग के द्वारा दिव्यांगों और वृद्ध जनों के उत्थान के लिए कई कल्याणकारी योजनाएँ चलाई जा रही हैं। यानी कि जो दिव्यांग व्यक्ति हैं, viklang व्यक्ति हैं और जो वृद्ध जन है, यानी कि 60 वर्ष की आयु पूरी कर चुके हैं, उनके उत्थान के लिए केंद्र सरकार की तरफ से कई योजना चलाई हुई है और राज्य सरकारें भी कई योजना चलाती है। इसी में शामिल एक निःशक्त जन विवाह प्रोत्साहन योजना भी है। इस योजना के तहत दंपत्ति में से किसी एक के दिव्यांग होने पर 2 लाख रुपए की एक मुश्त प्रोत्साहन राशि एवं प्रशंसा पत्र देने का प्रावधान है। यानी कि जो divyang vivha protsahan yojana है उसमें 2 लाख रुपए की राशि दी जाती है और प्रशंसा पत्र देने का भी प्रावधान है। कैसे मिलता है पैसा वह भी जान लीजिए। पूर्व में यह राशि पचास हज़ार रुपये थी। इसी तरह विवाहित दंपत्ति में से दोनों के दिव्यांग होने पर 1 लाख रुपए की प्रोत्साहन राशि एक मुश्त दी जाती है, साथ में प्रशंसा पत्र भी प्रदान किया जाता है। पात्रता के लिए दंपत्ति आयकर दाता नहीं होना चाहिए। यदि दिव्यांग व्यक्ति मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के अंतर्गत सामूहिक विवाह करता है तो पच्चीस हजार रुपये की अतिरिक्त सहायता राशि सामग्री एवं कन्या के मोबाइल के लिए तीन हजार रुपये की राशि दिए जाने का प्रावधान भी है। तो यह जो 2 लाख रुपए आपको divyang vivha योजना के अंतर्गत दिए जाते हैं। यह आपका जो मीडिया रिपोर्ट से हमें जानकारी मिली है, मध्य प्रदेश राज्य सरकार की तरफ से दिए जाते हैं। और इसमें अगर सामूहिक विवाह करते हैं दोनों ही जोड़े, यानी कि जो दिव्यांग व्यक्ति हैं, तो उन्हें पच्चीस हज़ार रुपये अलग से दिए जाते हैं और सहायता राशि के अतिरिक्त उन्हें और भी सामग्री दी जाती है। साथ ही तीन हज़ार रुपये का प्रावधान है। तो अगर आप भी किसी दिव्यांग महिला से या फिर आप महिला हैं किसी पुरुष से विवाह करना चाहती हैं तो आप इस योजना में आवेदन कर सकते हैं या कर सकती हैं। और अगर पात्र आप पाए गए, आप आयकर दाता नहीं निकले, सरकारी नौकरी में नहीं निकले, तो आपको राज्य सरकार की तरफ से 2 लाख रुपए की आर्थिक मदद मिलती है। तो यही थी जानकारी कि किस योजना के अंतर्गत विकलांगों को 2 लाख रुपए दिए जा रहे हैं और किस प्रकार दिए जा रहे हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।